Welcome. आज जॉय ऑफ origami में मैं मेहुल कुमार भावनगर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। हम बहुत सुंदर एक रोज़ बनाएंगे। अब मेरे साथ एक ए फोर साइज़ का पेपर लेके तैयार हो जाइए। पहले मैं ये पेपर को, ये जो दोनों कोने हैं इसको ऐसे मिला रहा हूँ और ये मिलने के बाद ये बीच में से हम डायागोनल पे क्रीज कर देते हैं। ठीक है, खोल दे। चलो अब ये मैं दूसरे जो दो कोने हैं उसकी दोस्ती करवा रहा हूँ और फिर से मैं वही चीज़ ये डायागोनल पे क्रीज कर रहा हूँ। अच्छे से क्रीज कर दे और खोल दे। चलो अब मैं पेपर को पलट देता हूँ। अब ये जो साइड है उसको मैं यहाँ पे सामने वाले छोर पे साइड पे मिला देता हूँ और ये मिलने के बाद मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ। ठीक है, चलो ये हो गया। खोल दे इसको। अब नीचे वाला जो आधा हिस्सा है उसको मैं ऊपर वाले दोनों साइड पे इसको मिला करके ये बीच में से बेस में से फोल्ड कर रहा हूँ। इसको खोल दे। चलो खुल गया। देखो अब मैं ऐसा कर रहा हूँ, ये दोनों मिड पॉइंट पकड़ के दोस्ती कर देता हूँ और ये बाकी के जो हिस्से बचे हैं उसको मैं ऐसे ट्रायंगल को फोल्ड करता हूँ ताकि ये हमारा वाटर बॉम्ब बेस बन जाए। अब ये मिडल वाला लाइन है, यहाँ पे रोलर रख दिया और ये कोना मैंने यहाँ पे प्रेस कर दिया। फिर से दूसरा कोना उठा के मैं नीचे वाले कोने पे मिला देता हूँ और ये प्रेस हो गया। चलो अब एक बार ये जो है इसको हम दूसरी बार ये पीछे भी दोहराएंगे। फिर से वही चीज़, ये कोना पकड़ा और नीचे फोल्ड हो गया क्रीज। बहुत सुंदर। लास्ट कोना पकड़ा, नीचे पे लगाया और ये क्रीज हो गया। अरे वाह। चलो अब क्या करना है, इसको पलट देते हैं और ये खोल दिया। ठीक है, इसको ऐसे नीचे कोने हाफ मैंने फोल्ड कर दिए, इसको खोल दिया पूरा। ये कोना है इसको भी नीचे हाफ फोल्ड कर दिया। अब ये है इसको वापस खोल देते हैं। चलो यही चीज़ हम दूसरी तरफ भी दोहराते हैं। इसको ऐसे पलटा दिया और ये हाफ मैंने ऊपर मोड़ दिया, इसको खोल देते हैं। दूसरा वाला लास्ट हाफ और ये खोल दिया। चलो अब मैं इसको ऐसे खोल रहा हूँ, देखिए ऐसे ये पकड़ा, नीचे लाए और ये स्क्वायर बना दिया और क्रीज कर दे। बहुत सुंदर। दूसरा कोना पकड़ते हैं, प्रेस करते हैं ऐसे और ये बीच में सुंदर सा दूसरा स्क्वायर सिमेट्री हो गया। पेपर पलट देने की कोशिश और ये पहले मैं ये ट्रायंगल यहाँ से उठा के ले आता हूँ, फिर से ये ट्रायंगल बाहर वाले कोने पे मिला देता हूँ।
चलो अब मुझे ये ऊपर वाला जो ट्रायंगल है ये बीच में, ये यहाँ पे तीनों कोने में मिला देता हूँ, ठीक है। अब इसको पलटते हैं। चलो ये फिर से हम स्क्वायर बनाएंगे, इसको खोल देते हैं, इसको प्रेस किया और ये अच्छे से स्क्वायर बन गया। लास्ट वाला कोना अब लेंगे, ये खोला और इसको अच्छे से, ये जब तक ये स्क्वायर ना बन जाए हमें ऐसे इसको अच्छे से क्रीज बनानी है और ये मिलने के बाद प्रेस करते हैं। वेरी गुड। चलो ये अब हमारा स्क्वायर बन गया। अब ये अंदर वाले कोने को हम खोल देते हैं आधा और ये डायगोनल से ये हमारा ट्रायंगल बाहर वाले कोने से मिल गया। चलो अब लास्ट वाला इसको भी खोल देते हैं और ये हम यहाँ से प्रेस कर दे। अब बीच वाला कोना पकड़े और ये नीचे ले आइए, ऐसे मिला दे, फोल्ड कर दे। अरे वाह। चलो अब ये दोनों बाहर वाले हिस्सों को मैं पकड़ के ऊपर मिला रहा हूँ और बाकी बचे दूसरे दोनों हिस्सों को पीछे मिला दिया। अब अच्छे से प्रेस कर दे। फिर से बाहर का कोना मैं सेंटर पे ले आया और ये वाइट ट्रायंगल मेरा दिखता है, दूसरा कोना भी लेके आया और उसको भी मिला दिया और ये फिर से मैं अच्छे से प्रेस कर रहा हूँ। ऊपर वाला कोना एक बार फिर से पकड़ के नीचे लाया और ये तीनों वहाँ पे सेंटर पे मिल गए। अब ये लास्ट वाले दो इसको पकड़ लिया और ये फिर से दूसरा कोना और ये लास्ट, अब ऊपर वाला कोना भी मैं नीचे मिला रहा हूँ। देखिए ये पकड़ लिया और ये आ गया। अच्छे से प्रेस करें। अरे वेरी गुड। चलो अब देखना है, ये इसको मैं खोल रहा हूँ, ऐसे ऐसे पकड़ के रखो, दोनों तरफ ये कोने में ट्रायंगल बीच में बना देता हूँ। देखिए ऐसे पकड़ के, ठीक है, और अच्छे से प्रेस करें। अब ये बेस बना दे वाइट वाले कागज़ को और ये जो येलो कलर दिखता है इसको मैं ऊपर लेके आ रहा हूँ। ये बॉट जैसा दिखता है, बीच में यहाँ पर ऐसा मैं अपना थंब और उंगली डाल रहा हूँ। देखिए फिर से ऐसा पकड़ा और ऐसे डाला। अब किसी एक तरफ मैं इसको घुमा रहा हूँ, नीचे वाला बेसमेंट अच्छे से पकड़ के रखे और ये मैं इसको एंटी क्लॉक ऐसे घुमा रहा हूँ। देखिए ऐसे आपको बहुत अच्छी तरीके से और शार्पली ये घुमाना है, जब तक ये घूम जाए घूमते रहा, घुमाते रहिए। और ये है इसके कोने, इसको थोड़ा सा हल्के से ऐसे ऐसे थोड़ा सा प्रेस कर दे और ये बहुत सुंदर पंखुड़ियाँ दिखने लगेगी। और जितना आप अच्छा काम करोगे ये रोज़ बिल्कुल बढ़िया सा दिखेगा। इसको थोड़ा कर दे ऐसा, इसको ऐसा थोड़ा सा प्रेस कर दे कोना और ये जैसा थोड़ा सा कर्व हो जाए तो ये हो गया हमारा बहुत ही सुंदर रोज़। अलग-अलग कलर के आप बनाइए, रेड, ब्लू, बहुत सुंदर दिखेगा।
अरे।